मुगेर से एक बरी खवर निकल के आरियस सामने मुगेर में पुलिस ने अपराज की योजना बनाते हुए गिरोह के सरगाना सही चार लोगों को गिरफतार कर लिया है गिरफतार करने के बाद पुलिस ने उनके पास से हथियार और गोलिया की प्रामदगी भी की है गिरोह के सरगाना पर भी लगभग बहुत सारे गंभीर दर्जनों मामले दर्ज है मुगेर पुलिस ने अपराद और अपराधियों की विरुद की गई कारवाई में बरी सफलता मुगेर पुलिस को मिलिये पुलिस के गुप छुचना के अधार पर कोतवाली थाना छेतर इस्थित एक रैन बसेरा में छापे मारी कर अपराध की योजना बनाते हुए गिरोह के सरगना सही चार लोगों को गिरफतार किया है आपको हम बता दे पुलिस ने उनके पास से एक देशी मासकेट, एक देशी कटा, दो पिस्टल और दो बिभिन्य बोड की 23 गोलिया ब्रामत की है इस मामले में मुगेर पुलिस अधिक्षच जेजे रेड़ी ने अपने काराले में एक प्रिस कॉनफरेंस कर पत्रकारों को बताया है कि मुगेर पुलिस को लगभग एक दरजन अपराधिक मामलों में गिरोह के सरगना मुहम्मद अर्मान की काफी दिनों से तलास थी इसके साथ पुलिस ने हथे चड़े लाल दरवाजा निवासी अमीद कुमार वर रोहित कुमार पर भी तीन से चार अपराधिक मामले दर्ज हैं इनके एक अन्य साथी छोटू दौलत पूर निवासी संकरताती पर जमाल पूर्थाना छेतर चार और मुगेर कोतवाली का एक कुल पांच मामला दर्ज है इन चारो अपराधियों को पुलिस गिरफतार करने के बाद जो मुगेर के एस्पी है जेजे रेड़ी एस्पी मुगेर जो है वो क्या कुछ बोल रहे है पहले वो सुने आप लोग आज सुमा वुक्त शुच ने बला कि साढ़े चार बजे के चार अपराधियों को कट्टा हुआ उन्सी के करम में उन्होंने हमारा डिया यूटी मोंगल भूला के रेड़ किया तो चार अपराधियों को पकड़ा गया इनका ना ममद अरमां अमित कुबार रुषित कुबार शंकरता हुआ इनके पास से एक देसी मस्केट देसी कट्टा एक देसी पिस्टल डो गोली तेश बिला हुआ और अपरा इनका अपराधियों कित्यास भी ममद अरमां जो हुआ है उनके 10 केस में वांटे है चाशी तो इसके क्रम में भी वांटेट था उसकेस में और शंकरतांती भी पांच केस निकला रहा है इसमें यह चैशिट्र है फिर आम लोग इनका भागी लों के भी अपराद कित्यास निकाल रहा है और हमारे तो यह टीम में शामिल जो तानाक देख्षा और जो डियू का टीम है ज पाता रहा है तो पहले से हमारे से केस हुआ था अभी अलिंग है तो इसमें सूजनां मिलाता है यह लेड़ करने के लिए पिर रेड़ करने में तो उसके साथ जुए हत्यार लेके विक्काटाटते है उसमें बीज़वादेशा झाल झाल